Hello guys, welcome to Tacit classes English with Monika. आज हम पढ़ेंगे आपकी विस्टास बुक का six chapter on the face of it, written by Suzanne Hill. तो सुजैन हिल का ये जो स्टोरी है, एक्चुअली में ये एक प्ले है, ठीक है। तो ये प्ले किस बारे में है? ये प्ले सुजैन हिल ने हमें ये बताने की कोशिश की है इस प्ले में कि जो लोग डिसेबल होते हैं तो उन डिसेबल लोगों को क्या चाहिए होता है? उनको सोसाइटी में चाहिए होता है एक सपोर्ट, है ना। वो इस बात से दुखी नहीं होते हैं कि वो डिसेबल है, बट इस बात से ज़रूर दुखी हो जाते हैं कि वो डिसेबल हैं और सामने वाला जो व्यक्ति है वो उनको ये रियलाइज़ करवा रहा है कि आप डिसेबल हैं और उनको वो जगह नहीं दे रहा है सोसाइटी में जो उनकी होनी चाहिए, ठीक है। तो इस प्ले में दो करेक्टर हैं, एक है Mr Lamb और एक है Derry. Mr Lamb एक ओल्ड मैन है और जो Derry है वो एक छोटा बच्चा है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं लाइन वाइज लाइन इसका हिंदी में explanation. Before you read, this is a play featuring an old man and a small boy meeting in a farmer's garden. ये प्ले कैसे शुरू होता है कि एक ओल्ड मैन है और एक स्मॉल बॉय है, वो दोनों कहाँ मिलते हैं? एक फार्मर के गार्डन में। The old man strikes up a friendship with the boy who is very withdrawn and deafened. तो जो वो ओल्ड मैन होते हैं वो क्या करते हैं, वो जो है फ्रेंडशिप करना चाहते हैं। किससे? उस बच्चे से। लेकिन वो बच्चा कैसा है? वो बच्चा बहुत इंट्रोवर्ट है, है ना। वो किसी से मिलना नहीं चाहता, किसी भी व्यक्ति से, है ना, किसी पर्सन से उसे नहीं मिलना है। What is the bond that unites the two? वो क्या बॉन्ड है जिसकी वजह से वो दोनों एक हो जाएंगे, मित्र बन जाएंगे। तो चलिए देखते हैं क्या होता है इस प्ले में आगे। Mr Lamb garden, there is the occasional sound of bird song and of tree leaves rustling. जो Mr Lamb का गार्डन है वहाँ से कभी-कभी पक्षियों के गाने की और पत्तों की सरसराहट की आवाज़ आती रहती है, ठीक है। Derry's footstep are heard as he walk slowly and tentatively through he long grass.
और अब क्या हो रहा है कि Derry के जो फुट स्टेप है, यानी उसके कदमों की आवाज़ धीरे धीरे वहाँ पर सुनाई दे रही है। कभी वो धीरे धीरे चलता है, कभी वो वहाँ से तेज़ चलने लगता है उस लंबी लंबी ग्रास में। ही पॉज, कभी वो रुक जाता है, देन वॉक ऑन अगेन, और फिर से चलने लगता है। He comes round a screen of bushes, वो जो है उस बुश बुशेस का, वो वहाँ पर जो झाड़ियाँ हैं उसमें घूम कर आता है, चक्कर लगा के आता है वहाँ से। So that when Mr Lamb speaks to him he is close at hand and Derry is startled. और इसीलिए क्या होता है कि जब Mr Lamb उसे बोलते हैं, उसे बात करते हैं, तो वो क्या हो जाता है, एकदम से चौंक जाता है। ठीक है। Mr Lamb mind the apples. अब Mr Lamb क्या बोलते हैं, अरे रे एप्पल का ध्यान रखो। Derry, what, who is that, who is there. वो कहता है क्या, वे कौन है, वहाँ कौन है। अब उसको नहीं दिख रहे हैं ना, केवल आवाज़ सुनाई दे रही है। Mr Lamb, my name, मेरा नाम क्या है, Mr Lambs. Mind the apples, apples का ध्यान रखो। Crab apple those are wind falls in the long grass you could trip. तो वो बताते हैं कि मेरा नाम लैम्ब है और तुम सेबों का ध्यान रखो। वो सेब कैसे हैं, क्रैब, क्रैब एप्पल कैसे होते हैं, उन्हें हम जंगली सेब भी कह सकते हैं। वो कैसे होते हैं, स्वाद में खट्टे खट्टे होते हैं, खट्टे होते हैं वो। ठीक है, तो वो बता रहे हैं कि तुम उनका ध्यान रखो। वो जो लंबी घास है ना, वहाँ पर हवा से वो जो एप्पल हैं गिर गए हैं तेज़ हवा से, और तुम क्या करोगे, तुम उनको पैर रख दो, ठोकर खा सकते हो उनसे, है ना। तो Derry कहता है I there I I thought this was an empty place. तो वो थोड़ा सा घबराता है, बोलता है मैं मैं वहाँ, मैंने तो सोचा था कि ये जगह कैसी है, खाली है। I didn't know there was nobody here. मैं नहीं जानता था कि यहाँ पर कोई है। देयर वॉज एनीबडी here, कि यहाँ पर कोई है, मुझे नहीं मालूम था ये बात। तो अब Mr Lamb क्या कहते हैं, Mr Lamb कहते हैं that's all right, I am here, what are you afraid of boy, that's all right. अब Mr Lamb उससे कह रहे हैं कि मैं यहाँ पर हूँ, ठीक है, कोई बात नहीं, मैं हूँ यहाँ पर, तुम किससे डरते हो लड़के, कोई बात नहीं, डर क्यों रहे हो, कोई बात नहीं है, है ना, ऑल राइट, सब ठीक है। I thought it was empty, an empty house. Derry फिर से कहता है अरे मैंने तो सोचा था ये खाली है, एक खाली घर है। तो Mr Lamb कहते हैं सो इट इज़, हाँ तो ये खाली है। Since I am out here in the garden, जब तक भी मैं इस घर से बाहर हूँ, गार्डन में हूँ, तब तक ये खाली है। इट इज़ एम्प्टी, खाली है। Until I go back inside, जब तक खाली रहेगा तब तक मैं अंदर न चला जाऊँ।
In the meantime I am out here and likely to stop. अब वो कह रहे हैं कि जो है मैं जो है बाहर रहना ज़्यादा पसंद करता हूँ। इस दौरान मैं जो है यहाँ पर बाहर हूँ और मुझे बाहर रहना ही ज़्यादा अच्छा लगता है। ठीक है, तो वो कह रहा है and a day like this beautiful day not a day to be indoors, कि ये जैसा दिन है ना, ऐसे दिन में जो इस ब्यूटीफुल डे में, एक सुंदर दिन में जो है मैं अंदर रहना तो बिल्कुल ही पसंद नहीं करता हूँ। ठीक है, तो मेरे को तो बाहर रहना ही अच्छा लगता है। Derry पैनिक, पैनिक मतलब थोड़ा सा डरा हुआ, घबराया हुआ सा। I have got to go, मुझे तो जाना पड़ेगा। Not, mr Lamb कह रहे हैं नॉट ऑन माई अकाउंट, मेरे कारण नहीं, मेरी वजह से नहीं जाओगे तुम। I don't mind who comes into the garden, वो कहते हैं मैं बिल्कुल परवाह नहीं करता हूँ कि गार्डन में कौन आता है। द गेट्स ऑलवेज ओपन, इसका दरवाज़ा तो हमेशा खुला रहता है। किसका गेट? उस गार्डन का। Only you climb the garden wall, अकेले तुम ही ऐसे हो जो गार्डन वॉल को फांद के यहाँ पर आए हो, है ना, तुम बगीचे की दीवार पर फांद के आए हो, चढ़ के आए हो, केवल तुम ऐसे हो। जबकि दरवाज़ा तो खुला रहता है, उनका कहने का मतलब था दरवाजे से आ जाते हैं, फांद के क्यों आए? Derry, you are watching me, आप मुझे देख रहे थे। Mr Lamb, I saw you, मैंने तुम्हें देखा। बट द गेट ओपन, लेकिन दरवाज़ा तो खुला था। ऑल वेलकम, सबके स्वागत के लिए। यू आर वेलकम, तुम्हारा भी स्वागत है। आई सिट here, मैं यहाँ बैठा हूँ। आई लाइक सिटिंग, मुझे बैठना अच्छा लगता है। Derry, I would not come to steal anything, अब Derry कहता है मैं यहाँ पर कुछ चुराने के लिए नहीं आया हूँ। मतलब आप समझो मैं ऐसे दीवार फांद के आया हूँ तो मैं कुछ चुराने आया हूँ, मैं यहाँ कुछ चुराने नहीं आया हूँ। Mr Lamb, no no no, the young lads steal scrub the apples, you are not so young. अब वो कहते हैं नहीं नहीं छोटे बच्चे, कोई बात नहीं, नहीं नहीं छोटे लड़के चोरी, नहीं नहीं सेबों की चोरी, ऐसा तो तुम इतने अभी जो है बड़े भी नहीं हो, मतलब है ना, तुम इतने छोटे बच्चे हो, तुम क्या चोरी करोगे, कहने का मतलब ये था उनका। You are not so young, है ना, इतने छोटे भी नहीं हो कि तुम केवल एप्पल्स की चोरी करने के लिए आओ, कहने का मतलब ये है उनका। Derry कहता है I just wanted to come in into the garden, वो कह रहा है मैं तो केवल अंदर आना चाहता था, और कहाँ आना चाहता था, इस गार्डन में, इस बगीचे में। Mr Lamb, so you did, here we are then, तो कहते हैं हाँ तो तुमने ये कर लिया ना, तुम आ गए ना, और फिर हम दोनों यहाँ पर हैं।
You don't know who I am. तो कहते हैं आप नहीं जानते कौन हूँ मैं। Mr Lamb कहते हैं अ बॉय, एक लड़के हो, थर्टीन और सो, कि तेरह साल के या उसके आसपास होंगे आप। तो Derry कहता है फोर्टीन, मैं चौदह साल का हूँ। पॉज, फिर रुक जाता है, कहते but I have got to go now, good bye. कहता है लेकिन मुझे अब जाना होगा, गुड बाय। Mr Lamb कहते हैं nothing to be afraid of, just a garden, just me. अब वो बताते हैं कि डरने की तो कोई बात नहीं है। Mr Lamb कह रहे हैं ये क्या है, ये केवल एक बगीचा ही तो है और केवल मैं हूँ, फिर क्यों डर रहे हो तुम, फिर ऐसा क्यों बार बार बोल रहे हो कि मैं जा रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ। Mr Lamb, why should that be? Mr Lamb, nothing to be afraid of, just a garden, just me, है ना, उन्होंने बोला ऐसा। फिर Derry कहता है but I am not, I am not afraid. फिर वो रुक जाता है इतना कह के, people are afraid of me. वो कहता है मैं नहीं, मैं नहीं, मैं नहीं डरता हूँ, लेकिन लोग बाग मुझसे डरते हैं। अब Mr Lamb पूछते हैं वाई शुड दैट बी, कि वो लोग ऐसा क्यों करते हैं, हैं क्यों डरते हैं वही वो, क्या बात है। फिर Derry पूछ, Derry कहता है everyone is, it doesn't matter who they are और what they से और how they look, how they pretend, I know I can see. अब Derry बताता है कि हर आदमी डरता है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वे कौन हैं, वे क्या कहते हैं और या कैसे नज़र आते हैं, वे जो है कैसे दिखावा करते हैं। मैं जानता हूँ, मैं समझ सकता हूँ और मुझे दिखता है कि वो दिखावा कर रहे हैं। अब मिस्टर कहते, Mr Lamb पूछते हैं सी वाट, उसने कहा ना I can see, तो पूछते क्या, क्या दिखता है तुम्हें, क्या समझ जाते हो तुम। What they think, तो उसने कहा कि वो क्या सोचते हैं। What do you they think then, तब Mr Lamb पूछ रहे हैं फिर क्या सोचते हैं वो, अब बताओ तुम, अगर तुम्हें पता है, तुम्हें दिखता है, तुम समझ जाते हो सब बात। तो Derry कहता है you think here a boy, you look at me and then you see my face and you think. अब वो कहता है कि आप सोचते हो लो क्या है ये एक लड़का है, फिर आप मुझे देखते हो, फिर आप मेरा चेहरा देखते हो और आप सोचते हो, क्या सोचते हो आप, दैट्स बैड, क्या सोचते हो ये बुरा है, दैट्स अ टेरेबल थिंग, ये एक भयानक चीज़ है, that's the ugliest thing I ever saw, ये सबसे अगली सबसे बदसूरत चीज़ है जो मैंने कभी भी देखी है। Poor boy but I am not. आप सोचते हैं बेचारा लड़का, लेकिन मैं बेचारा नहीं हूँ। ये Derry बता रहा है कि आप ये सब सोच रहे होंगे, तर वो बीच में कहता है अपनी बात, आप कहते हैं बेचारा लड़का लेकिन मैं बेचारा नहीं हूँ। Not poor, underneath you are afraid, anybody would be, I am. तो फिर वो कहता है अंदर से, अंडरनीथ यानी अंदर से आप डरे हुए हैं, कोई भी डरेगा, कोई भी डरेगा, I am when I look in the mirror, और मैं भी मैं भी डरा हुआ हूँ जब जब मैं मिरर में देखता हूँ, एंड सी इट, और इसको देखता हूँ, I am afraid of me. जब किसको देखता हूँ, अपने फेस को देखता हूँ, अपने चेहरे को देखता हूँ, तो मैं भी इसको देख के क्या होता है, डर जाता हूँ। ये सब बातें Derry बता रहा है उन्हें। चलिए आगे देखते हैं Mr Lamb क्या आप बताते हैं उस बच्चे को। Mr Lamb, no, not the whole of you, not of you. वो कहते हैं नहीं, ये तुम नहीं हो, ये जो सब कुछ दिखाई दे रहा है वो तुम नहीं हो, तुम सारे के सारे ये नहीं हो। तो Derry कहता है हाँ, और ये कह के रुक जाता है। वो कहता है हाँ मैं ही तो हूँ। उसको Mr Lamb की बात समझ नहीं आती है। Mr Lamb, later on when it's a bit cooler I will get the ladder and I and a stick and pull down those crab apples. अब Mr Lamb बताते हैं बाद में क्या करूँगा मैं, थोड़ी सी जब ठंड हो जाती है तो मैं एक सीढ़ी और एक क्या लूँगा, एक स्टिक लूँगा, एक छड़ी लूँगा, और वो जो सेब लगे हुए ना जंगली वाले, उन सेबों को मैं क्या करूँगा, नीचे खींच लूँगा। ठीक है। They are ripe for it, वे पके हुए होते हैं। I make jelly, मैं जेली बनाऊँगा। It's a good time of year September. ये जो सितंबर का महीना है इस साल का, ये सबसे अच्छा समय होता है। किसके लिए? जेली बनाने के लिए। Look at them, orange and golden. देखो उनको, वो कैसे कलर के हैं, ऑरेंज कलर के और गोल्डन कलर के हैं। ठीक है, नारंगी रंग के और सुनहरे रंग के हैं। That's magic fruit. ये जो फ्रूट है ना वो कैसा है, जादुई फ्रूट है ये एक तरीके से। I often से, मैं अक्सर कहता हूँ, but it's best picked and made into jelly. पर इनका सबसे अच्छा जो उपयोग है वो क्या है कि इनको तोड़ो और तोड़ लो और इनसे क्या कर लो, जेली बना लो। You could give me a hand. Give me a hand का मतलब कि क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो, ये Derry से कहते हैं। Derry, what have you change the subject for? आपने विषय क्यों बदल दिया? People always do that, लोग हमेशा ऐसा ही करते हैं। Why don't you ask me, आप मुझसे क्यों नहीं पूछते हैं? Why do you do what they all do and pretend it isn't true and isn't there. तो वो कहते हैं आप बिल्कुल वैसा ही क्यों कर रहे हैं जैसे वे लोग करते हैं। वो क्या करते हैं, वो दिखावा करते हैं, बहाना करते हैं। तो क्या ये सच नहीं है? यहाँ पर ये बात सत्य नहीं है। In case I see you looking and mine and get upset. तो यदि आप जो है क्या करते हैं, आप देखते हैं मुझे, फिर आप सोचते हैं और आप देख के क्या हो जाता है, अपसेट हो जाते हैं। I will tell you, मैं आपको बताता हूँ, you don't ask me because you are afraid. आप मुझसे क्यों नहीं पूछ रहे हैं? क्योंकि आप जो है डरे हुए हैं। Mr Lamb, you want me to ask, say so then.
तो तुम चाहते हो कि मैं तुमसे पूछूं तो बताओ फिर क्या बात है। Derry, I don't like being with people, any people. Derry कहता है मुझे जो है किसी के साथ भी रहना, किसी व्यक्ति के साथ रहना मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, किसी भी व्यक्ति के साथ रहना। अब वो गुस्से में है, उस, वो कहता है मुझे तो अच्छा ही नहीं लगता है किसी के साथ भी रहना, मैं किसी पीपल के साथ नहीं रहना चाहता। Mr Lamb, I should say to look at it, I should say you got burn in fire. अब मिस्टर लैम कहते हैं कि मुझे ये कहना चाहिए था और मुझे इसकी ओर देखना भी चाहिए था। मुझे क्या कहना चाहिए था कि जो आपका फेस है वो क्या हो गया है, फायर से जल गया है। Derry, not in fire, नहीं आग से नहीं, I got acid all down that side of my face. क्या हो गया है, एसिड गिर गया है, तेजाब गिर गया है मेरे चेहरे के इस साइड पर। And it burn it all away, और उसने ये पूरा हिस्सा मेरा जला दिया है। It ate me face up, वो मेरे पूरे चेहरे को खा गया है। It ate me up, और वो मुझे भी खा गया है ये एसिड, यानी मेरी आइडेंटिटी जो है वो इस एसिड ने खा ली। And now it's like this and it won't ever be any different, और अब ये ऐसा दिखता है जो आगे कभी भी चेंज नहीं होगा, इसमें कोई भी परिवर्तन नहीं आएगा। Derry बोलता है अब ये मतलब ऐसा ही रहेगा। ये देखिए पिक्चर में दिखा रहे हैं, ये मिस्टर लैम बैठे हुए हैं और ये इधर Derry खड़ा हुआ है। चलिए आगे देखते हैं। Mr Lamb, no, मिस्टर लैम कहते हैं नहीं। Derry, aren't you interested? तो वो कहते हैं क्या आप इंटरेस्टेड नहीं हैं, आप दिलचस्पी नहीं लेते हैं इसमें? तो मिस्टर लैम कहते हैं you are a boy who came into the garden, तुम एक लड़के हो जो कि गार्डन में आए थे। प्लेंटी do, बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं। I am interested in anybody, मैं तो हर किसी में इंटरेस्टेड रहता हूँ। एनीथिंग, हर चीज़ में। देयर्स नथिंग, ऐसा कुछ भी नहीं है। God made that doesn't interest me, कि भगवान ने वो चीज़ बनाई हो और मैं उसमें इंटरेस्ट ना लूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है। लुक ओवर देयर, वहाँ देखो, मिस्टर लैम उस बच्चे से कहते हैं वहाँ देखो। Over beside the far wall, उस जो बॉल है दूर दीवार जो है उसके पास देखो, आप बगल में देखो उसके। What can you see, तुम्हें क्या दिखाई देता है? Derry कहता है रबिश, कूड़ा करकट। मिस्टर लैम, रबिश, कूड़ा? लुक बॉय लुक, लड़के ध्यान से देखो, ध्यान से। What do you see, तुम्हें क्या दिखता है? Derry कहता है जस्ट ग्रास एंड स्टफ, कुछ घास दिखाई देती है और कुछ कूड़ा कबाड़ा दिखता है। वीड्स, और वीड्स भी दिखते हैं, यानी कुछ जंगली पौधे दिखाई देते हैं, ठीक है। सम कॉल देम वीड्स, अब मिस्टर लैम कहते हैं कि कुछ लोग उसको वीड्स कहते हैं, जंगली पौधे कहते हैं। If you like, अगर तुम उसे पसंद करते हो, देन अ वीड गार्डन, तो तुम क्या बोलोगे, then a weed garden that, कि वो क्या है, एक वीड गार्डन है।
There's fruit and there are flowers, वहाँ पर फ्रूट हैं और वहाँ पर फ्लावर्स हैं। एंड ट्रीज एंड हर्ब्स, पेड़ हैं और जड़ी बूटियाँ हैं। ऑल सॉर्ट्स, सब प्रकार की। बट ओवर देयर वीड्स, लेकिन इसके ऊपर सब जगह क्या है, वो जंगली पौधे हैं। आई ग्रो वीड्स देयर, मैंने वहाँ पर वो जंगली पौधे उगाए हैं, मैंने वो मतलब वीड गार्डन बनाया है, वो ये कहना चाह रहे हैं। Why is one green growing plant called a weed and another flower? तो वो कह रहे हैं क्यों एक जो है पढ़ बढ़ने वाला प्लांट, ग्रीन प्लांट जो है उसको वीड कहा जाता है और दूसरे को फ्लावर कहा जाता है। वेयर इज़ द डिफरेंस, अंतर कहाँ है दोनों में, दोनों ही तो ग्रीन है। इट्स ऑल लाइफ, ये इसी तरीके से ये पूरा एक जीवन है, ये जीवन का एक है ग्रोइंग का, बढ़ते जाने का। Same as you and me, बिल्कुल ऐसा ही सेम मेरे और तुम्हारे जैसा, जैसे मैं भी इंसान हूँ तुम भी इंसान हो, इस तरीके से वो वनस्पतियाँ सब एक सी सी हैं, ठीक है। अब Derry कहता है we are not the same, हम दोनों सेम नहीं हैं। Mr Lamb कहते हैं I am old, मैं बूढ़ा हूँ। यू आर यंग, तुम जवान हो। You have got a burn face, तुम्हारे पास एक जला हुआ चेहरा है। I have got a tin leg, मेरे पास एक टिन की लेग है। नॉट इम्पॉर्टेंट, पर ये कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, कुछ महत्वपूर्ण नहीं है। यू आर स्टैंडिंग देयर, तुम वहाँ खड़े हो। I am standing here, I am sitting here, मैं यहाँ बैठा हूँ। Where is the difference, difference कहाँ है, कहाँ है अंतर। Derry, why have you got a tin leg, अब Derry एकदम से पूछता है उनसे कि आपकी ये टिन लेग कैसे है, क्यों हो गई, क्या चक्कर है, आपके जो पैर है एक टिन का कैसे है। Mr Lamb, real one got blown off years back, वो बताते हैं वास्तव में बहुत साल पहले क्या हो गया था, मेरा ये जो पैर है वो उड़ा दिया गया था। काहे से, बॉम्ब से उड़ेगा, नेचुरल है। लैमी लैम, सम किड्स से, कुछ बच्चे मुझे क्या बोलते हैं, लैम्बी लैम, मतलब लंगड़ा लैम बोलते हैं मेरे को। हैवंट यू हियर देम, क्या तुमने कभी नहीं सुना उन्हें। यू विल, तुम सुन लोगे। लैम्बी लैम, इट्स फिट, और ये फिट भी करता है, सूट भी करता है मुझ पर। डजेंट ट्रबल मी, और ये मुझे कभी भी ट्रबल नहीं करता, मतलब मैं ये सुन के परेशान नहीं होता कि बच्चे मुझे ऐसा कह के चिढ़ा रहे हैं तो मेरे को परेशानी हो, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। Derry, but you can put on trouser and cover it up and no one sees, they don't have to notice and stare. वो कह रहा है लेकिन क्या कर सकते हो तुम, तो जो है क्या करोगे, इसको कवर कर लोगे, तुम इसके ऊपर पैंट पहन सकते हो और इसको छिपा सकते हो, इसे कोई नहीं देखेगा, और जब कोई देखेगा ही नहीं तो कोई घूरेगा भी नहीं, तो तुमसे कोई कुछ पूछेगा भी नहीं, है ना। तो जो है तुम्हारे लिए तो सही है, क्या हो गया अगर टिन की भी है तो कोई नहीं देख रहा। Mr Lamb, some do some don't, they get tired of it in the end, there's plenty of other things to stare at. अब वो बताते हैं कि कुछ लोग ऐसा करते हैं और कुछ नहीं करते, मतलब कुछ घूरते हैं कुछ नहीं घूरते, और कुछ इसको देख के थोड़े कैसे जाते हैं, ऊब से जाते हैं, है ना। और लास्ट में क्या होता है, देखने के लिए वो कहते हैं और बहुत सी चीज़ें हैं, इनको क्या देखें, इनके पैर को क्या देखें। Derry कहता है लाइक माई फेस, मेरे फेस की तरह है, बिल्कुल मेरे चेहरे की तरह, जैसे लोग वाग मेरे चेहरे को घूरते हैं ऐसे घूरते हैं। उससे पूछ रहा है ये Mr Lamb से। Mr Lamb कहते हैं लाइक क्रैब एप्पल्स और द वीड्स और a spider climbing up a silken ladder और माई टॉल सनफ्लावर्स। तो वो बताते हैं कि कैसे देखते हैं वो, वो मेरे जो एप्पल्स हैं, ये जंगली सेब हैं और जंगली पौधे, और या फिर एक मकड़ी जो क्या बनाती है, रेशम की एक सीढ़ी पर चढ़ जा, चढ़ रही है, या मेरे जो लंबे लंबे सूरजमुखी के फूल हैं, वो उन सब चीज़ों को देखते हैं। ठीक है, तो Derry कहता है थिंग्स, अच्छा ये सब चीज़ें। Mr Lamb, it's all relative, Beauty and the Beast, ये सब क्या है, रिलेटिव है, मिलता जुलता है। किससे, किससे रिलेट करता है ये सब कुछ, किससे? Beauty and the Beast. Beauty and the Beast जो है आपने बच्चों कहानी पढ़ी होगी, है ना, एक राक्षस की और एक राजकुमारी की, वो उसको किस करती है तो वो सुंदर प्रिंस में बदल जाता है, ऐसी कहानी है वो। तो ये सब किस पर, कैसे, किससे मिलता जुलता है, ब्यूटी, सुंदरता और उस भयानकता से, ब्यूटी एंड द बीस्ट। ठीक है, तो Derry पूछता है what's that suppose to mean, कि इसका क्या अर्थ मानते हैं आप। तो मिस्टर कहते हैं यू टेल मी, आप बताओ, तुम बताओ क्या मतलब है इसका। तो Derry कहता है you needn't think they haven't all told me that fairy story before. तो वो कह रहे हैं आपको यह नहीं सोचना चाहिए कि उन्होंने मुझे ये परियों की कहानी मुझे पहले नहीं बताई गई है। आप, आप ये सोच रहे हो कि आप जो मुझे ब्यूटी एंड द बीस्ट और ये सब बता रहे हो, तो आपको ये बिल्कुल नहीं सोचना चाहिए कि उन लोगों ने मुझे पहले नहीं बताई है। It's not what you look like, it's what you are inside. बात ये नहीं है कि आप कैसे नज़र आते हो, बल्कि आप अंदर से क्या हो। Handsome, handsome is as handsome does. तो वो कह रहे हैं कि सुंदर वो है जो सुंदर काम करता है, हैंडसम डज, है ना। कितनी अच्छी बात कही देखो Derry ने यहाँ पर। वो कह रहा है handsome is as handsome does, कि सुंदर वो है जो अच्छे काम करता है, सुंदर काम करता है। Beauty loved the monster beast for him himself and when she kissed him he change into a handsome prince. तो अब Derry बता रहा है कि जो ब्यूटी थी उसने क्या किया था, उस सुंदर राजकुमारी ने उस डरावने जो जानवर था, राक्षस था, उसको क्या किया, उसको उसी रूप में प्यार किया जैसा वो था, है ना। और जब उसने उसको किस किया तो क्या हुआ, वो सुंदर राजकुमार में बदल गया।
Only he wouldn't, he would have stayed a monster beast, I won't change. अब वो क्या कह रहा है कि केवल वो वो जो मॉन्स्टर था वो तो बदल गया, लेकिन मैं जो है नहीं बदलूँगा, है ना, मैं तो जैसा हूँ वैसा ही रहूँगा, चाहे कुछ भी हो। I won't change, जो है उस मॉन्स्टर बीस्ट की तरह वो मतलब मैं जिस तरीके का डरावना इस समय बना हुआ हूँ मैं वैसा ही रहूँगा, क्यों और मैं नहीं बदलूँगा। कहने का उसका मतलब ये था कि ऐसा सिर्फ कहानियों में होता है, असलियत में जो जैसा है वो वैसा ही रहता है। In that way no you won't, इस तरीके से नहीं, तुम नहीं बदलोगे। ये किसने कहा? Mr Lamb ने कहा कि मतलब इस तरीके से तो नहीं बदलोगे जैसे वो beauty beauty of the beast में बदल गया था, ऐसे तो नहीं बदलोगे कि कोई राजकुमारी आएगी तुम्हें किस करेगी और तुम चेंज हो जाओगे, ऐसा तो बिल्कुल नहीं होगा, Mr Lamb कहते हैं। And no one no one will kiss me ever, और मुझे कभी कोई भी किस नहीं करेगा, ओनली माय मदर, मेरी माँ के अलावा, है ना, केवल मेरी माँ वही किस करेगी। And she kisses me on the other side of my face, और वो भी क्या करती है, मेरे फेस के दूसरी साइड पर जो हिस्सा जला हुआ नहीं है वहाँ पर किस करती है। And I don't like my mother to kiss me, और मेरी माँ जब मुझे इस जो चूमती हैं, प्यार करती हैं, तो ये मुझे जो है बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, बिल्कुल पसंद नहीं करता हूँ मैं। She does it because she has to, वो ऐसा इसलिए करती है कि उसको ऐसा करना पड़ता है, माँ है तो प्यार करना पड़ेगा, वो ऐसा सोचता है बच्चा। Why should I like that, I don't care if nobody ever kisses me. वो कह रहा है मैं ये क्यों पसंद करूँ, मुझे कोई चिंता नहीं है कि मैं जो है कि मुझे कोई आके चूमे या ना चूमे, इसकी मुझे कोई परवाह नहीं है। वो माँ के लिए ऐसा क्यों सोचता है कि उसे ऐसा लगता है कि शायद उसकी माँ भी उस पर दया करके इसलिए उसे किस करती है, उसे ऐसा लग रहा है। Mister Lamb, ah what do you care if you never kiss them. अब वो कहते हैं ओहो, परंतु क्या तुम चिंता करते हो कि जब तुम उनको कभी भी नहीं चूमते हो, कि तुमने कभी देखा है कि तुम्हारी माँ तो हमेशा आके तुम्हें किस करती है, क्या तुमने कभी चूमा उन्हें, कभी उन्हें किस किया? अब ये Mr Lamb पूछ रहे हैं, तो Derry कहता है व्हाट, क्या? Mister Lamb, girls, pretty girls, long hair and large eyes, people you love. तो वो कहते हैं Mr Lamb, लड़कियाँ, सुंदर लड़कियाँ, लंबे बाल और बड़ी बड़ी आंखों वाली लोग जिनको आप प्यार करते हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। मतलब आपकी माँ भी तो आपको प्यार करती है ना, आप कह रहे हो कोई मुझे किस नहीं करेगा, तो मैं तो उन सब की बात कर रहा हूँ, तो माँ तो आपको प्यार ही करती है ना। वो girls, pretty girls, long hair वाली, लॉन्ग आइज़ वाली और पीपल, जो लोग आपको प्यार करते हैं वो आपको प्यार करेंगे। अब, अब ऊपर माँ की बात करी तो माँ को आपने कभी उन्हें किस किया है? माँ तो आपको रोज़ करती हैं। Derry, would let me not one.
मुझे कौन करने देगा, एक भी नहीं। अब जब लैम ने कहा, मिस्टर लैम बोल रहे हैं कि लड़कियाँ सुंदर सुंदर लंबे लंबे बालों वाली और ऐसी लड़कियाँ और लोग बाग जिन्हें तुम प्यार करते हो, तो वो कह रहा है कि मुझे कौन किस करने देगा, मुझे तो कोई नहीं करने देगा। Who can tell, Mister Lamb कहते हैं कौन कह सकता है, हो सकता है कोई ऐसा हो तुम्हें प्यार करने वाला भी कोई हो। I won't ever look different when I am as old as you. I look the same. I will still only have half a face. तो Derry कहता है मैं कभी भी इससे अलग नहीं लगूंगा, मतलब मैं जैसा दिखता हूँ मैं वैसा ही दिखूंगा। जब मैं आपके जितना बूढ़ा हो जाऊंगा और तभी भी मैं ऐसा ही नज़र आऊँगा जैसा मैं अभी भी आता हूँ, तब भी मेरा आधा ही चेहरा होगा, आधा तो मेरा फेस जला हुआ है ना। Mister Lamb, so you will, but the world won't. तो मिस्टर लैम कहते हैं हाँ तुम ऐसे ही लगोगे लेकिन दुनिया नहीं, दुनिया ऐसी नहीं रहेगी, दुनिया तो बदल जाएगी। The world got a whole face and the world there to be looked at. तो कहते हैं लेकिन ये जो दुनिया है ना इसका तो पूरा चेहरा है और संसार ये चाहता है कि उसे पूरी तरीके से देखा जाए। आप उस संसार को देखोगे नहीं, अंदर घुसे बैठे रहोगे, डर के मारे कुंडी लगा के बैठ जाओगे कि हम बाहर जाएंगे तो हमें धूप लग जाएगी, हम काले हो जाएंगे। अगर ऐसा हो जाएगा तो क्या होगा, आपको दिखाई देगा संसार में क्या चल रहा है? तो बस वो यही कहना चाह रहे हैं मिस्टर लैम कि ये जो संसार है ना वो तो पूरा देखना चाहता है आपको, होल वर्ल्ड। तो वो तो चेंज होता जाएगा, तुम चेंज हो या ना हो। Derry, do you think this is the world, this old garden? तो वो Derry उसको पूछता है कि आप क्या सोचते हैं कि ये संसार है, ये पूरा संसार है, हैं? Do you think this is the world, ये संसार है, दिस ओल्ड गार्डन, ये पूरा garden. Mister Lamb, when I am here, not the only one but the world as much as anywhere. तो कह रहे हैं व्हेन आई एम जब मैं यहाँ रहता हूँ, है ना, तो जब मैं यहाँ रहता हूँ तो ये जो है मेरे लिए क्या है, एक पूरी दुनिया है, यही है सब कुछ मेरे लिए। But the world as much as anywhere, पर जो संसार है वो और भी यहाँ से कुछ ज़्यादा है, हर जगह व्याप्त है, है ना। Does your leg hurt you? अब Derry पूछ रहा है कि आपका जो पैर है, जो टिन वाला है, वो कभी आपको दर्द करता है? मिस्टर लैम क्या बोलते हैं, टिन डजेंट हर्ट बॉय। तो वो कहता है कि ये जो टिन है उसमें कभी दर्द नहीं होता, टिन में क्या दर्द होगा, वो तो बेजान है। उसको बताते हैं when it came off did it. तो Derry कहता है कि जब ये जो है हटाई जाएगी, हटाएगी तो क्या दर्द होगा, फिर दर्द होगा? उसने पूछा जब इसको हटाया, हटाओगे या हटाया कभी आपने? तो मिस्टर कहते हैं सर्टेनली, हाँ निश्चित दर्द होगा। And now I mean where the tin stops at the top.
अब Derry बताता है कि जो है आ, मेरा मतलब है कि जहाँ टिन नहीं है, टॉप पर ऊपर जहाँ से ये जुड़ रहा है वहाँ पर टिन नहीं है, वहाँ पे आपको दर्द होता है Mr Lamb. Now and then in wet weather. अब वो कहते हैं कि हाँ कभी कभी जब बरसात का मौसम होता है तब मेरे को दर्द होता है। It doesn't signify, तो ये कोई ख़ास बात नहीं है, है ना, कोई महत्वपूर्ण बात नहीं है। Derry, oh that something else they all say, ओ ये कुछ और बात है जो सब कहते हैं। Look at all those people who are in pain and brave and never cry and never complain and don't feel sorry for themselves. उन लोगों को देखो जो पीड़ा में हैं और साहसी हैं, कभी भी नहीं रोते हैं, ना कभी कोई शिकायत करते हैं, और जिनको अपने आप पर कोई खेद नहीं होता है। अब Derry को खुद समझ में आने लगी बात। तो देखिए जब Mr Lamb अपने आप पर कोई भी दुख नहीं जता रहे हैं तो अब उसको भी समझ में आ रही है बात। Mr Lamb, I haven't said it, मैंने ये बात जो है कभी नहीं कही। वो कह रहे हैं मैंने तो कभी नहीं कहा ऐसा कि लोग बाग दुखी होते हैं क्या। Derry, and think of all those people worse off than you. अरे उन लोगों के, उन सब लोगों के बारे में सोचो जो आपसे बदतर हालत में हैं और ज़्यादा बुरी हाल में हैं। Think you might have been blinded or born deaf or have to live in a wheelchair or be deaf in your head and drivel. तो कह रहे हैं सोचो आप अंधे हो सकते थे, हैं, या बहरे पैदा हो सकते थे, या फिर आप जो व्हील चेयर की कुर्सी पे रहते हो, हैं, तो हो सकता है कि आपको, आपको क्या हो जाता, आपका ब्रेन जो है डेड हो जाता और आपका जो है मुंह से लार टपकती रहती। जब आपका ब्रेन ही काम नहीं करता तो आपको पता ही नहीं रहता कुछ, तो ऐसा कुछ भी हो सकता था आपके संग। Mr Lamb, and that's all true and you know it. तो वो कहते हैं हाँ ये सब सच है, ऐसा कुछ भी हो सकता था, मतलब ऐसा नहीं हुआ, अगर तुम ऐसी स्थिति में हो तो तुम सही हो, वो ये कहना चाह रहे हैं, तो तुम इसे जानते हो, मतलब तुम्हें पता है ये बातें। Derry, it's won't make my face change, पर इससे मेरा चेहरा तो नहीं बदलेगा ना। Do you know one day a woman went by me in the street, I was at a bus stop and she was with another woman and she looked at me and she said, whispered, only I heard her. She said, look at that, that's a terrible thing, that's a face only a mother could love.
अब Derry अपना एक किस्सा बताता है, वो कहता है कि एक बार क्या हुआ था, आपको पता है एक बार क्या हुआ था? एक दिन एक औरत गली में मेरे पास से गुजरी और मैं एक बस स्टॉप पर खड़ा था, तो वो दूसरी औरत के साथ में थी और उसने मुझे देखा और उस उसकी उस औरत से धीमी आवाज़ में खुसर फुसर करने लगी। और उससे क्या बोली, जो बात उसने बोली वो मुझे सुनाई दी। उसने क्या कहा, उसको देखो, वो वो जो चेहरा है वो कितना टेरिबल है, कितना भयानक चीज़ है वो, और ऐसा चेहरा जिससे तो केवल माँ ही प्यार कर सकती है। ये चीज़ Derry ने सुनी। और अभी Derry पहले क्या बोल रहे थे, क्या बोल रहा था कि वो माँ उसे किस करती है तो उसे अच्छा नहीं लगता। Mr Lamb, so you believe everything you hear then. तो Mr Lamb उसे कहते हैं तो जो कुछ तुमने सुना उस पर तुम विश्वास करते हो, जो कुछ सुना वहाँ पे। It was cruel. तो उसने कहा ये जो मैंने सुना था वो बहुत क्रूअल था, बहुत निर्दयी था मेरे लिए। Mr Lamb, maybe not meant as such, just something said between them. तो ऐसे में हो सकता है कि कहने का वो मतलब नहीं था जो तुम समझते हो, केवल कुछ बात जो दोनों के बीच हुई। हो सकता है वो कुछ और कहना चाह रही हूँ। उनका कहने का मतलब ये हो कि बच्चे को, बच्चा तो कैसा भी हो, चाहे वो लंगड़ा हो जाए, चाहे अंधा हो जाए, चाहे लूला हो जाए, चाहे चेहरा जल जाए, माँ तो हर हाल में प्रेम करेगी ना। तो Mr Lamb कुछ ऐसा समझाना चाह रहे हैं कि देखो हो सकता है तुमने ऐसा समझा हो, लेकिन उसका ये मतलब ना हो, वो कुछ और कहना चाह रही हो। तुमने जितना पार्ट आपने सुना, आपने उसका मतलब निकाल लिया। Derry, only I heard it, I heard. तो Derry कहता है केवल मैंने सुनी, केवल मैंने सुनी उनकी बात। Mr Lamb, and is that the only thing you ever heard anyone say in your life? और कहते हैं और क्या तुम्हारे जीवन में केवल यही बात है जो किसी ने कही और तुमने सुनी, केवल यही बात है? Derry कहता है ओ नो, नहीं, I have heard a lot of thing, मैंने बहुत सारी चीज़ें सुनी है। Mr Lamb, so now you keep your ears shut. तो इसलिए अब क्या करो, तुम अपने कानों को बंद रखो, तुम सुनो ही मत कोई क्या कह रहा है, अपने कानों को बंद कर लो। Derry, you are peculiar, तुम बड़े अजीब हो। पिक्यूलर मीन्स अजीब। कहता है तुम बड़े अजीब हो भाई, मतलब वो क्या बोला, तुम अपने कानों को बंद कर लो, तुम सुनो ही मत। You say peculiar thing, तुम बड़ी अजीब गरीब बातें करती हो। You ask question I don't understand, तुम जो है सवाल पूछते हो और वो मेरी समझ में नहीं आते हैं। ठीक है। Mr Lamb, I like to talk, have company, you don't have to answer questions, you don't have to stop here at all, the gates open. Mr Lamb कहते हैं मैं बात करना पसंद करता हूँ, कंपनी चाहता हूँ, किसी व्यक्ति की साथ चाहता हूँ। आपको ऐसे सवालों के जवाब देने की ज़रूरत नहीं है और आपको यहाँ बिल्कुल भी रुकने की भी ज़रूरत नहीं है। दरवाज़ा खुला हुआ है, मतलब अब तुम जाना चाहो तो चले जाओ, मैं तो ऐसे ही करूँगा, है ना। मुझे बातें करना पसंद है, किसी की कंपनी पसंद है, है ना। और अगर तुम मेरे क्वेश्चंस का आंसर देना नहीं चाहते हो तो तुम यहाँ रुको भी मत, चले जाओ, दरवाज़ा खुला हुआ है। Derry, यस बट, हाँ लेकिन, अब वो कुछ कहना चाह रहा है, इससे पहले Mr Lamb बोल पड़ते हैं। I have a hive of bees behind those trees over there. वो कहते हैं वहाँ पर पेड़ों के पीछे मक्खियों का एक छत्ता है मेरे पास, ठीक है। Some hear bees and they say bees buzz. कुछ लोग मक्खियों की आवाज़ सुनते हैं और वो कहते हैं कि मक्खियाँ क्या करती हैं, बज़ करती हैं, भनभनाती हैं। But when you listen to bees for a long while they hum and hum means sing. I hear them singing my bees. तो कहते हैं परंतु जब मक्खियों को लंबे समय तक सुनते हैं तो वो भिनभिनाती हैं, जिसका अर्थ होता है वो क्या करती हैं, उनका भिनभिनाना कैसा होता है, हम होता है, हम करना होता है। तो उनका भिनभिनाना जिसका अर्थ लगता है हमें कि वो क्या कर रही हैं, वो गाना गाती हैं। उस हमिंग का मतलब गाना गाना भी होता है। तो मैं जो है जब सुनता हूँ तो अपनी मक्खियों का गाना सुनता हूँ, ठीक है। यहाँ पे Mr Lamb का मतलब ये हो गया कहने का कि आप जिस चीज़ को जिस नज़रिए से देखोगे, आपका नज़रिया जैसा होगा वो चीज़ आपको वैसी ही दिखाई देगी। कुछ लोगों को उसमें केवल मक्खियों का भिनभिनाना सुनाई देता है और मुझे उनकी हमिंग में गाना सुनाई देता है, ठीक है। तो वो Derry को ये समझाना चाह रहे हैं कि आप चीज़ों को पॉजिटिवली लो, ये कहना चाह रहे हैं वो। Derry, but I like it here. I came in because I liked it when I looked over the wall. तो Derry कहता है लेकिन मैं जो है यहाँ इसे पसंद करता हूँ, मैं इसलिए अंदर आया था क्योंकि मुझे ये पसंद है, इसलिए मैं यहाँ आ गया जब मैंने इसको दीवार के ऊपर से देखा था इस गार्डन को। मतलब अभी वो जाने को बोल रहा है ना, तो कह रहा है मुझे तो अच्छा लगता है यहाँ पे। Mr Lamb, if you seen me you would not have come in. अगर तुमने मुझे देख लिया होता तो तुम नहीं आते, अगर तुमने मुझे देखा होता तो तुम नहीं आते। Derry कहता है नहीं, Mr Lamb कहते हैं नहीं। तो Derry कहता है ऐसा नहीं है, Mr Lamb कहते हैं नहीं ऐसा नहीं है, मैं सही कह रहा हूँ। Derry, it would have been trespassing. तो वो कहते हैं ये तो क्या होता, अगर मैं ऐसे आ जाता तो ये क्या होता, एक अतिक्रमण होता, मतलब ज़बरदस्ती घुसपैठ कर लेता फिर मैं। Mr Lamb, ah that's not why, हाँ इसलिए तो नहीं, इसीलिए तो मैं कह रहा हूँ। तो Derry कहते हैं I don't like being near people when they stare, when I see them being afraid of me. तो Derry बताता है कि मैं लोगों के पास में रहना पसंद नहीं करता हूँ, जब वो मुझे देखते हैं और जो है वो मुझे देख के क्या हो जाता है, जब मुझे घूरते हैं और मुझे देख के डर भी जाते हैं, तो मुझे ये चीज़ फिर अच्छी नहीं लगती। Mr Lamb, you could lock yourself up in a room and never leave it. तुम अपने आप को कमरे में बंद रख सकते हो और कभी इससे बाहर नहीं आते हो, ऐसा कुछ भी कर सकते हो तुम। There was a man who did did that. एक आदमी था जिसने कि ऐसा किया था। He was afraid you see, वो डरता था, तुम जानते हो वो डरता था ऑफ एवरीथिंग, हर चीज़ से। एवरीथिंग इन दिस वर्ल्ड, संसार की हर चीज़ जो इस दुनिया में है। A bus might run him over और a man might breathe badly germs on to him. वो किस चीज़ से डरता था कि एक बस जो है उस, उसे उसके ऊपर से निकल जाएगी, उसे कुचल सकती है, और एक आदमी उससे जो है अपनी सांस के जो वायरस हैं उसके ऊपर छोड़ सकता है। मतलब दूसरा आदमी अगर सामने आएगा तो वो जर्म्स छोड़ देगा अपने ऊपर। और a donkey might kick him to death, और एक गधा जो है उसे किक मारेगा, उसे दुलत्ती मार सकता है, है ना। मतलब अब ये इन छोटी छोटी चीज़ों से वो डरता था। और lightning might strike him down, और जो बिजली है वो गिर जाएगी उसके ऊपर। तो इन सबसे क्या होगा, मतलब या तो घ-, घोड़े की वो गधे की दुलत्ती से मर जाएगा वो, या बिजली उसके ऊपर गिर जाएगी। और he might love a girl and the girl would leave him and he might slip on a banana skin and fall and people who saw him would laugh their head off. So he went into his room and locked the door and got into his bed and stayed there. तो क्या बताया उन्होंने कि वो व्यक्ति कितना डरता था। उसने कहा मेरे ऊपर बिजली गिर जाएगी। अब वो कह रहा है कि कोई लड़की को प्यार करे और लड़की उसको छोड़ के चली जाए, या केले के छिलके पर से फिसल सकता है, वो गिर सकता है, और जो लोग उसे देखेंगे वो उस पर हंसेंगे। इसलिए वो उस कमरे में गया और दरवाज़ा बंद कर लिया और बिस्तर पर लेट गया और वो वहीं रहा। ठीक है। Derry फॉर एवर, और Derry पूछता है हमेशा, for a while. Mr Lamb कहते हैं हाँ, उस समय के लिए तो रहा ही वो, है ना, कुछ देर के लिए तो रहा। इसके बाद क्या? Then what, Derry ने पूछा, इसके बाद क्या? Mr Lamb, a picture fell off the wall on to his head and killed him. फिर क्या हुआ, दीवार पर से एक तस्वीर उसके सर पे गिरी और वो मर गया। <laughs> ठीक है, आगे देखिए फिर क्या होता है। Derry laugh a lot, Derry बहुत हंसा उसकी ये बात सुन के, मतलब इतनी सब चीज़ों से वो डर रहा था, बाहर इसलिए निकल रहा था कोई उसे मार ना दे, और कमरे में क्या हो गया, उसके ऊपर वो तस्वीर गिरी और वो मर गया। Mr Lamb, you see Derry, but you still say peculiar things. अब वो मिस्टर लैम से कहता है, हंस रहा है वो कि अच्छा आप समझते हो, लेकिन आप जो है बड़ी अजीब गरीब बातें करते हो। तो Mr Lamb, sit in the sun, read books. Ah, you thought it was an empty house, but inside it's full books and another things full. तो मिस्टर लैम कहते हैं Mr Lamb peculiar to some, तो मिस्टर लैम्ब पहले बोल रहे हैं कि हाँ हाँ कुछ अजीब बात करता तू, कुछ तो है ऐसा। What, what do you do all day, अब Derry पूछ रहा है आप पूरे दिन क्या करते हैं, तो मिस्टर लैम्ब कह रहे हैं सिट इन द सन, धूप में बैठता हूँ, रीड बुक, किताबें पढ़ता हूँ। I you thought it was an empty house, तुमने सोचा था कि ये खाली घर है, बट इनसाइड इट्स फुल, लेकिन अंदर ये पूरा भरा हुआ है, बुक्स एंड अदर थिंग्स, किताबों से और दूसरी चीज़ों से पूरा फुल है। But there aren't any curtains at the window, लेकिन यहाँ की जो विंडो है उसके पास तो एक भी पर्दा नहीं है, एक भी कर्टेन नहीं है। मिस्टर लैम्ब क्या बताते हैं, I am not fond of curtain, मुझे जो कर्टेन पसंद नहीं है, मुझे पर्दा पसंद नहीं है। Shutting things out, shutting things in, क्या बोलते हैं वो कि मुझे पर्दे का कोई शौक़ नहीं है, अंदर से देखने को रोकना और बाहर से देखने को रोकना। पर्दा क्या करते हैं कि बाहर से अगर कोई देखेगा तो वो रुकावट है और अंदर से कोई देखेगा तो पर्दा रुकावट है, इसलिए मुझे पर्दा नहीं चाहिए। I like the light and the darkness and the windows open to hear the wind, वो कह रहे हैं मुझे रोशनी और अंधेरा पसंद है और खिड़कियाँ खुलती हैं, हवा की आवाज़ मुझे अच्छी लगती है, मैं उसकी हवा की आवाज़ सुनता हूँ। ठीक है। Derry, yes I like that, when it's raining I like to hear it on the roof. अब Derry अपनी बता रहा है, हाँ मुझे भी अच्छा लगता है, जब मैं, जब बारिश हो रही होती है तो मैं क्या करता हूँ, छत पर खड़ा होके उसकी आवाज़ सुनता हूँ। ठीक है, मुझे ये अच्छा लगता है। Mr Lamb, so you are not lost are you, not altogether, you do hear thing, you listen. Mr Lamb कहते हैं तो तुम खोए हुए नहीं होते, क्या ऐसा है? पूरी तरीके से नहीं, तुम निश्चित रूप से चीज़ों को सुनते हो और तुम ध्यान से सुनते हो। मतलब ऐसा नहीं है कि तुम अपने आप में ही खोए हुए, अपने विचारों में खोए हुए, तुम चीज़ों को महसूस करते हो, सुनते हो। Derry, they talk about me downstairs when I am not there, what, what will he ever do, what's going to happen to him when we have gone, however will he get on in this world looking like that, uh, with that on his face, that's what they say. अब Derry बताता है कि वो लोग मेरे बारे में बात करते हैं जब नीचे की मंजिल में, जब मैं वहाँ नहीं होता हूँ, मैं जब ऊपर चला जाता हूँ तो वो बात करते हैं मेरे बारे में। क्या कहते हैं, वो क्या करेगा हमारे जाने के बाद, इसका क्या होगा, वो इस संसार में कैसे काम चलाएगा, इस तरीके की शक्ल से, वह चीज़ जो उसके चेहरे पर है, लोग सब यही बातें करते हैं, है ना, मेरे फेस के बारे में ही बात करते हैं कि मैं क्या करूँगा इससे पहले क्या। Mr Lamb, Lord, boy, you have got two arms, two legs and eyes and ears, you have got a tongue and brain. अब वो बताते हैं कि हे भगवान, लड़के तुम्हारे पास दो हाथ हैं, दो टांगे हैं, दो आंखें हैं, दो कान हैं, तुम्हारे पास जुबान है और दिमाग है बाकियों की तरह, ठीक है, जैसे सबके पास है वैसे तुम्हारे पास है। You will get on the way you want like all the rest. जितने भी लोग हैं उनकी तरह अपनी तरीके से जीवन तुम जी सकते हो। जैसे सबके पास दिमाग है, हाथ पैर, हाथ पैर हैं, आँख हैं, कान है, नाक है, सब कुछ है, तो तुम्हारे पास भी है, तुम उनकी अपनी तरीके से जीवन जी सकते हो। And if you choose and set your mind to it, you could get on better than all the rest. और अगर तुम चाहो तो तुम्हारा मन मान ले तो तुम औरों के बजाय कहीं अच्छा कर सकते हो, उन लोगों से और भी ज़्यादा अच्छा तुम कर सकते हो। Derry, how? Derry पूछता है कैसे, कैसे कर सकता हूँ? Mr Lamb, same way as I do, उसी तरह जैसे मैंने किया है। Derry, do you have any friends? Derry पूछता है क्या तुम्हारा कोई दोस्त है? मिस्टर लैम कहते हैं हंड्रेड्स, सैकड़ों, बहुत सारे दोस्त हैं मेरे। Derry, but you live by yourself in that house, it's a big house too. परंतु तुम तो इस घर में अकेले रहते हो और ये घर भी बहुत बड़ा है। मिस्टर लैम कहते हैं friends everywhere, people come in, everybody knows me, the gate always open. तो वो कहते हैं हर जगह, हर जगह दोस्त हैं, लोग आ जाते हैं और हर आदमी मुझे जानता है क्योंकि दरवाज़ा तो मेरा हमेशा खुला रहता है, है ना। They come and sit here, वो आते हैं और यहाँ बैठ जाते हैं। And in front of the fire in winter, और जहाँ आग जलती है उसके सामने सर्दियों में। Kids come for the apple and pear, और बच्चे यहाँ पर आते हैं किसके लिए? सेब लेने के लिए और पियर लेने के लिए। पियर क्या होता है? आड़ू, आड़ू लेने के लिए आते हैं। एंड फॉर टॉफ़ीज़, और टॉफ़ी के लिए आते हैं। I make toffee with honey, मैं जो क्या करता हूँ, टॉफ़ी बनाता हूँ हनी से, शहद से। Anybody comes so have you, कोई भी आ जाता है, इसी तरह तुम भी आए हो। Derry, but I am not friend, लेकिन मैं तुम्हारा दोस्त नहीं हूँ। Mr Lamb, certainly you are, so far as I am concern. तो वो कहते हैं कि निश्चित रूप से तुम हो जहाँ तक मेरा संबंध है। What have you done to make me think you are not, ऐसा तुमने क्या किया है जिससे मैं ये सोचूं कि तुम मेरे दोस्त नहीं हो? मिस्टर लैम कह रहे हैं। Derry, you don't know me, you don't know where I come from और even what my name is. तुम मुझे नहीं जानते हो, तुम नहीं जानते हो कि मैं कहाँ से आया हूँ, ये, ये भी नहीं जानते कि मेरा नाम क्या है, तो मतलब हम दोस्त कैसे हो गए? Mr Lamb, why should that signify, तो वो कह रहा है ये सब कुछ इतना महत्वपूर्ण क्यों है, इतना महत्वपूर्ण क्यों होना चाहिए कि तुम्हारा नाम जानूँ या तुम्हारे बारे में जानूँ। Do I do I have to write all your particulars down and put them in a filing box before you can be a friend. तो कह रहे हैं क्या मुझे तुम्हारा सारा जो लेखा जोखा है वो सब लिखत पढ़त करके एक फ़ाइल के बॉक्स में रखना है क्या, इससे पहले मैं तुम्हें अपना दोस्त मानूँ? ऐसा तुम तुम मुझे करना क्या है इन सब चीज़ों से, ठीक है। तुम आए मेरे पास, तुम मुझसे मिले तो बस मैंने दोस्त मान लिया तुम्हें। Derry, I suppose not, no, मेरे ख्याल से नहीं, नहीं, मतलब ऐसा करने की कोई ज़रूरत नहीं है, फाइलिंग करो आप, मेरे लेखा जोखा बनाओ, सब ब्यौरा लिखो मेरे बारे में। तो वो कहता है इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। Mister Lamb, you could tell me your name if you choose and not if you don't, if you didn't. तुम मुझे अपना नाम बता सकते हो अगर तुम चाहो तो, और नहीं चाहो, और अगर तुम बताना नहीं चाहते हो तो मत बताओ, कोई बात नहीं। Derry, Derry बोलता है Derry, only it's Derek, but I hate that. Derry, if I am your friend you don't have to be mine, I choose that. तो Derry कहता है मेरा नाम क्या है, केवल डेरिक है, लेकिन मैं इस नाम से क्या करता हूँ, घृणा करता हूँ। Derry, अगर मैं तुम्हारा दोस्त हूँ तो मैं मेरे होने की जो है दोस्त होने की ज़रूरत नहीं है, मैं ये पसंद करता हूँ, मैं अकेला ही ठीक हूँ, मतलब ज़रूरी नहीं है कि मैं तुम्हारा दोस्त बनूँ। I have to be mine, you don't, अगर मेरे दोस्त नहीं हो तो कोई बात नहीं, ठीक है, मैं तो यही पसंद करता हूँ, बस मैं अकेला ही ठीक हूँ, मेरा नाम डेरिक है, अकेला डेरिक। Mr Lamb क्या बोलते हैं, why not, हाँ क्यों नहीं। How could I, you pass people in the street and you might even speak to them but you never see them again, it doesn't mean they are friends. अब Derry बोलता है उसको कि जो है ये कैसे हो सकता है कि जो है जो व्यक्ति यहाँ से निकलते हैं वो फिर कभी यहाँ आते भी नहीं हैं, दोबारा मिलते भी नहीं हैं तुम उनसे, तो फिर वो तुम्हारे दोस्त कैसे हो सकते हैं? तुम कह रहे हो वो तुम्हारे दोस्त हैं। Mr Lamb, doesn't mean they are enemies either does it. तो वो ये कहते हैं कि जो है इसका मतलब ये नहीं है ना कि अगर वो मुझसे बात नहीं करते हैं या लौट के नहीं आते हैं तो वो मेरे एनिमी हो गए, ऐसा तो नहीं है ना। No, they are just nothing people that all. कि हाँ मतलब ऐसी कोई बात नहीं है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है कि वो लोग जो है जो नहीं आते हैं तो कोई बात नहीं, ऐसा नहीं है कि आप उनसे हेट करो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। People are never just nothing never. लोग बाग जो है कभी कुछ नहीं होते हैं, कभी भी नहीं होते हैं, कभी आते हैं कभी नहीं आते हैं, तो इससे कोई दिक्कत नहीं है। There are some people I hate. तो Derry कहता है कुछ लोग ऐसे हैं जिनसे मैं घृणा करता हूँ। Mr Lamb, That do you more harm than any bottle of acid. Acid only burns your face. तो Mr Lamb कहते हैं इससे तुमको तेजाब की बोतल से भी ज़्यादा नुकसान होगा। अगर तुम ऐसा कहते हो कि किसी व्यक्ति से तुम नफरत करते हो तो तुम्हें जो तेजाब की बोतल ने तुम्हें जलाया है ना, उससे भी ज़्यादा नुकसान होगा। तेज़ाब ने तो क्या किया है, acid only burns your face, कि केवल तुम्हारा फेस जलाया है। और ये ये ऐसी जो जेलसी है इसमें तुम कह रहे हो मैं उसे पसंद नहीं करता हूँ, तो इससे क्या होगा, तुम अंदर से जलोगे। Derry ओनली, अब Derry कुछ बोले, ओनली कह के रुक गया वो। Mr Lamb बोलते हैं like a bomb only blew up my leg, there's worse things can happen, you can burn yourself away inside. अब Mr Lamb समझाते हैं कि जैसे कि बॉम्ब ने क्या किया, मेरी एक टांग उड़ा दी, तो इससे बुरा भी तो हो सकता था, है ना, मेरे संग हो सकता है मैं पूरा ही मर जाता। तुमने अपने आप को अंदर से जला सकते हो। अगर तुम ये दिमाग में रखोगे कि मैं उससे नफरत करता हूँ, उससे नफरत करता हूँ, तो तुम्हारा चेहरा ही नहीं जलेगा, तुम अपना अंदर आप अंदर से भी अपने आप को जला लोगे। वो ये आपको समझाना चाह रहे हैं। After I would come home, one person said he would have been better off stopping in there in the hospital. अब वो बता रहा है कि जब ये हादसा हो गया था मेरे बाद मेरे साथ, तो उसके बाद क्या हुआ, मेरे घर आने के बाद एक आदमी ने कहा वहाँ अंदर रुकने में वह अच्छी परिस्थिति होती है, मतलब वो अगर हॉस्पिटल के अंदर ही रहता या घर नहीं आता तो ये ज़्यादा अच्छा रहता। He would be better off with others like himself. अस्पताल में क्या होता कि वो अपने जैसों के साथ वहाँ अच्छी परिस्थिति में रहता है ना, जैसे वहाँ और लोग थे ये भी वहीं रहता तो ज़्यादा सही रहता। She thinks blind people only ought to be with other blind people and idiot boys with idiot boys. वो सोचती हैं कि अंधे लोगों को अंधों के साथ, मूर्ख लड़कों को मूर्ख लड़कों के साथ रहना चाहिए। Mr Lamb and people with no leg all together. तो Mr Lamb अपनी बात कह देते हैं और लो वो लोग जिनके पास टांगे नहीं हैं उन सबको एक साथ रहना चाहिए। Derry कहता है that's right, हाँ ये ठीक है। Mr Lamb, what kind of a world would that be? किस तरीके का ये संसार है, कैसा संसार हो गया है ये। Derry कहता है at least there would be nobody to stare at you because you weren't like them. तो वो कहते हैं कम से कम आपको घूर घूर कर देखने वाले तो कोई नहीं होगा क्योंकि आप उनके जैसे नहीं हो। Mr Lamb, so you think you are just the same as all the other people with the burnt faces, just by what you look like? Ah, everything different, everything the same but everything is different itself. अब Mr Lamb उसे समझा रहे हैं कि इस तरह तुम सोचते हो कि तुम भी उसी तरह हो जिस तरह दूसरे जले हुए चेहरे वाले लोग होते हैं, केवल इसलिए कि तुम एक जैसे लगते हो। आह, हर चीज़ अलग है, हर चीज़ एक जैसी है, लेकिन हर चीज़ अलग है अपने आप में। वो दिखने में भले ही चीज़ें एक जैसी लगती हों, बट हर चीज़ अपने आप में अलग अलग होती है। दो, अब यहाँ पर Derry की बात, वो लैम, Mr Lamb की बात को मैं आपको समझाती हूँ। Mr Lamb ऐसा कुछ कहना चाहते हैं कि जैसे मान लो ट्विन ब्रदर्स हैं दो, अब उनकी शक्ल बिल्कुल एक सी है, लेकिन उनका व्यक्तित्व तो अलग अलग होगा, वो दोनों अलग अलग नेचर के होंगे, दिखते ज़रूर एक से हैं, लेकिन हर चीज़ अपने आप में अलग होती है। ऐसा कुछ Mr Lamb उसको यहाँ समझाना चाह रहे हैं। Derry, how do you make all that out? आप ये कैसे पता लगाएंगे, है ना, कैसे पता लगाएंगे कि एक चीज़ें एक सी दिखती हैं लेकिन डिफरेंट होती हैं। Mr Lamb, watching, listening, thinking. क्या कहते हैं वो? देख के, सुन के और समझ के, सोच के, है ना। ऐसे नहीं पता लगाऊंगा, कैसे पता लगाऊंगा? सोच समझ के। Derry, but this isn't mean, है, लेकिन जो है इसका मतलब तो ये नहीं है कि बट this isn't mine, मतलब ये मेरा तरीका नहीं है, मैं ऐसे पसंद नहीं करता हूँ, है ना। But this isn't mine. Mr Lamb, everything yours if you want it. अच्छा सॉरी, वो कह रहा है I would like watching, हाँ, I would like a place like this. Derry कहता है मैं इस तरीके की जगह को पसंद करता हूँ, इस गार्डन की बात हो रही है, a garden. I would like a house with no curtain, मैं भी ऐसा ही घर पसंद करता हूँ जहाँ पर कर्टेन नहीं है। Mr Lamb, the gate always open. Mr Lamb कहते हैं दरवाज़ा हमेशा खुला रहता है। Derry, but this isn't mine, लेकिन ये मेरा तो नहीं है, ये गार्डन का दरवाज़ा ज़रूर खुला है पर ये मेरा नहीं है। Mr Lamb, everything is yours if you want it, what's mine is anybody's. अब Mr Lamb कहते हैं कि हर चीज़ तुम्हारी है अगर तुम इसे चाहते हो, जो मेरा है वो किसी का भी है। Mr Lamb कहते हैं मेरा, मेरे पास तो जो कुछ है वो सबका है। Derry, so I could come here again even if you were out, I could come here. Derry कहता है तो मैं यहाँ फिर से आ सकता हूँ, अगर आप बाहर भी हों तो भी मैं आ सकता हूँ। Mr Lamb, certainly you might find other here of course. वो कहता है निश्चित रूप से, निसंदेह तुम यहाँ आओगे, अगर दूसरे लोगों को भी पाओ यहाँ पे कोई और भी हो तो भी यहाँ आना। Derry, ओह, Derry कहता है ओह। Mr Lamb, well that needn't stop you, you needn't mind. कि ठीक है, इसमें तुम्हें कोई रुकने की आवश्यकता नहीं है, मतलब मेरे अलावा कोई और भी हो यहाँ पर तो तुम्हें रुकने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, तुमको चिंता करने की भी ज़रूरत नहीं है। Derry कहता है It would stop them, they would mind me when they saw me here, they look at my face and run. तो वो कह रहा है कि मैं उनको रोक दूंगा, मतलब वो लोग मुझे देख के रुक जाएंगे, वो मेरे से देख के डरेंगे, चिंतित होंगे, और जब वो मुझे यहाँ देखेंगे तो मेरे चेहरे को देखेंगे और यहाँ से भाग जाएंगे। मैं अगर और लोगों के सामने जाऊँगा तो। Mr Lamb, they might, they might not, you would have to take the risk, so would they. तो वो कहते हैं कि वो ऐसा कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते, तुमको ये खतरा तो मोल लेना ही पड़ेगा। ठीक है, तो वो कुछ भी कर सकते हैं, वो ऐसा करेंगे भी और नहीं भी करेंगे, दोनों ही बात हो सकती है। Derry, no you would, you might have me and lose all your other friends because nobody wants to stay near me if they can help it. वो कहता है नहीं, आपके लिए तो ये बात जो है ख़तरनाक हो जाएगी, ये तो आपका नुकसान हो जाएगा, आप मुझे रखो और दूसरे दोस्तों को खो बैठोगे। आप अगर मुझे अपना दोस्त मानते हो तो आप दूसरों को खो बैठोगे, क्योंकि अगर उन सब का बस चले तो कोई भी मेरे नज़दीक नहीं रहना चाहता। ठीक है। Mr Lamb, I have not moved. तो वो कहते हैं मैं तो नहीं गया यहाँ से, मुझे तो कोई असर नहीं पड़ा तुमसे। Derry, नो, हाँ नहीं पड़ा आपको तो। Mr Lamb, when I go down the street the kids shout Lambie lamb, but they still come into the garden, into my house, it's a game. तो वो बोल रहे हैं कि जब मैं जो है गली में जाता हूँ तो बच्चे चिल्लाते हैं, क्या कहते हैं मुझे, लैम्बी लैम्ब, लंगड़ा लैम्ब। लेकिन अब जब वो बगीचे में आते हैं और मेरे घर में आते हैं तो ये यहाँ पे आना उनका एक खेल है, खेलते हैं वो यहाँ के। They are not afraid of me, वो मुझसे डरते नहीं हैं। Why should they be, वो डरे भी क्यों? Because I am not afraid of them, लेकिन क्योंकि मैं उनसे नहीं डरता। That's why not. तो जब मैं उनसे नहीं डरता तो इसलिए वो मुझसे नहीं डरते। तो उस उनका कहने का मतलब है जब मैं नहीं डरता वो मुझसे नहीं डरते, तुम क्यों ऐसे डर रहे हो फिर? Derry कहता है did you get your leg blown off in the war. तो अब Derry उनसे फिर पूछ रहा है क्या आपका जो पैर है वो क्या हुआ था, लड़ाई में उड़ गया था, लड़ाई में बॉम्ब ब्लास्ट में उड़ गया था? अब इससे हमको क्या पता लग रहा है कि वो एक आर्मी मैन है Mr Lamb जो है। तो Mr Lamb कहते हैं सर्टेनली, हाँ यही हुआ था। How will you climb on a ladder and get the crab apples down then. तो फिर जब आपकी एक टांग ही नहीं है तो आप किस तरह सीढ़ी पे चढ़ोगे और वो जो जंगली सेब है उनको कैसे तोड़ोगे फिर बताओ। Mr Lamb कहते हैं oh there's a lot of thing I have learn to do and plenty of time for eight years I take it steady. वो कहते हैं बहुत सारी बातें हैं जो मैंने करनी सीख ली हैं और इसके लिए समय भी काफ़ी है, सालों मैं इसको एक समान लेता हूँ, मतलब मैं कर लेता हूँ इस काम को, मैंने बहुत टाइम में ये सब कुछ सीख लिया है। Derry, if you fell and broke your neck you could lie on the grass and die if you were on your own. तो Derry कहता है अगर आप गिर जाएं और आपकी गर्दन टूट जाए तो आप घास पर पड़े रहेंगे और मर जाएंगे। अगर आप अपने में भरोसे हैं या आप अपने केवल आपके अकेले हो, आप अपने भरोसे पे ये सारा काम करोगे तो ऐसा भी तो हो सकता है, कोई दुर्घटना भी तो हो सकती है। Mr Lamb, I could. तो वो कहते हैं नहीं मैं कर सकता हूँ। Derry, you said I could help you, आपने कहा था कि मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। Mr Lamb, if you want to, अगर तुम करना चाहो तो। Derry, but my mother will want to, want to know where I am, लेकिन मेरी माँ जानना चाहेंगी कि मैं कहाँ पर हूँ। I am it's three miles home across the fields, I am fourteen but they still want to know where I am. तो वो कह रहा है कि खेतों को पार करके यहाँ से तीन मील दूर रहता हूँ मैं, मैं चौदह साल का हूँ, फिर भी वो जानना चाहती हैं कि मैं कहाँ हूँ। तो मिस्टर लैम कहते हैं पीपल वरी, हाँ लोग चिंता करते हैं। Derry, पीपल फस, तो वो कहते हैं कि लोग जो है छोटी छोटी बातों पर चिंता करते हैं, मतलब उसको ये अच्छा नहीं लगता, बहुत ज़्यादा ही चिंता करते हैं। Mr Lamb, go back and tell them, वापस जाओ ना बताओ। Derry, it's three miles, तीन माइल दूर है, तीन मील जाना पड़ेगा मुझे। Derry बोलता है Mr Lamb, it's a fine evening, you got legs, ये बहुत सुहानी शाम है और तुम्हारे पास क्या है, टांगे हैं, मतलब जाओ फिर डर क्यों रहे हो, माँ चिंता कर रही है तो बता के आओ, उनका कहने का मतलब ये है। Derry, once I got home they would never let me come back, वो कह रहा है एक बार मैं घर चला गया तो वो मुझे वापस नहीं आने देंगी, वो मुझे वापस नहीं आने देंगी, वो मिस्टर लैम को बोल रहा है। Mr Lamb, once you got home you would never let yourself come back, तो कहते हैं एक बार तुम घर गए तो तुम वापस नहीं आओगे। मिस्टर लैम भी उसको उसकी बात रिपीट करके उसको बोल रहा है। Derry, you don't know, you don't know what I could do. अब उसको गुस्सा आता है, वो कहता है आपको नहीं पता, आपको नहीं पता, आप कुछ नहीं जानते हो कि मैं क्या कर सकता हूँ। Mr Lamb, ah if you choose, हाँ sorry, Mr Lamb, no only you know that. तो वो कहते हैं हाँ हाँ के, केवल तुम ही जानते हो, नहीं मैं तो नहीं जानता, लेकिन तुम ही जानते हो कि तुम क्या कर सकते हो। Derry कहता है if I choose, अगर मैं चाहूँ, अगर मैं चाहूँ तो मैं क्या कर सकता हूँ। Mr Lamb, ah if you choose, अगर तुम चाहो तो। I don't know everything, मैं हर चीज़ नहीं जानता हूँ भाई, आप तुम क्या चाहते हो वो मैं कैसे जान सकता हूँ। Boy, I can't tell you what to do, मैं तुम्हें नहीं बता सकता कि तुम क्या करो। अब तुम देखो घर जाने के बाद क्या करना है तुम्हें।
Derry, they tell me, वो मुझे बताते हैं। Mr Lamb, do you have to agree, क्या तुम्हें सहमत होना पड़ता है? मतलब वो ये कह रहे हैं कि आ, Mr Lamb कह रहे हैं मैं नहीं बता सकता, तो Derry बता रहा है कि वो बताते हैं, मतलब उनके घर के जो सदस्य हैं वो बताते हैं तुम्हें क्या करना है। तो Mr Lamb कह रहे हैं कि तो तुम एग्री हो जाते हो, सहमत हो जाते हो उनकी बात से। Derry, I don't know what I want, मैं नहीं जानता कि मैं क्या चाहता हूँ। I want something no one else has got or ever will have, मैं वह चीज़ चाहता हूँ जो ना कभी किसी को मिली हो और ना मिलेगी। समथिंग जस्ट माइन, कोई ऐसी चीज़ जो सिर्फ मेरी हो। लाइक दिस गार्डन, इस बगीचे की तरह। I don't know what is what it is, मैं नहीं जानता कि और वो चीज़ क्या है, वो क्या है। Mr Lamb, you could find out, तो मैं तुम पता कर सकते हो। Derry, हाउ, कैसे? Derry कहता है किस तरीके से? Waiting, watching, listening, sitting here or going there, I will have to see the bees. तो Mr Lamb कहते हैं इंतज़ार करते हुए, देखते हुए, सुनते हुए या बैठे हुए या वहाँ जाते हुए मुझे मक्खियों की देख रेख करनी है। मतलब तुम कुछ भी करो, सोचो, बैठो, देखो, और मुझे क्या करना है, मुझे मक्खियों की देखभाल करनी है। Derry, those other people who came here, do they talk to you, ask you things? तो वो पूछता है Mr Lamb से कि वो लोग, दूसरे लोग जो यहाँ पर आते हैं, क्या वो आपसे बात करते हैं, आपसे कुछ पूछते हैं? Mr Lamb, some do, some don't, I ask them, I like to learn. तो वो कह रहे हैं, Mr Lamb कहते हैं कुछ पूछते हैं, कुछ नहीं पूछते हैं, और मैं कुछ सीखना चाहता हूँ। Derry, I don't believe in them, मैं जो है उनमें विश्वास नहीं करता हूँ। ठीक है, मैं उनमें विश्वास नहीं करता हूँ। I don't think anybody ever comes, मुझे नहीं लगता कोई भी यहाँ पे कभी आता होगा। You are there all by yourself and miserable and no one would know if you were alive or dead and nobody cares. वो कह रहा है कि मैं उनमें विश्वास नहीं करता हूँ, मैं नहीं सोचता कोई भी यहाँ आता है। आप यहाँ पर अकेले हैं और दुखी हैं और किसी को पता नहीं चलेगा कि आप जिंदा हैं या मर गए हैं, कोई इसकी परवाह नहीं करता है। Derry तब बोलता है, Mr Lamb, you think what you please, तुम जो चाहो सोच सकते हो, अब तुम्हारी मर्जी भाई, तुम जो भी कुछ सोचो। Derry, all right then tell me some of their names. तो Derry कहता ठीक है, उनमें से कुछ लोगों के नाम बताओ, जो जो यहाँ आते हैं, जो आपके दोस्त हैं, आप उनके नाम बता दो मुझे, क्या है। Mr Lamb, what are names, Tom, Dick और Harry. Getting up, I am off down to the bees. अब वो बोलते हैं नाम क्या होते हैं, कुछ भी हो सकता है उनका नाम तो।
है ना, और वहाँ से उठते हुए मधुमक्खियों के पास जा रहे हैं, वो कुछ भी हो सकता है, टॉम होता है, डिक हो सकता है, हैरी हो सकता है, कुछ भी नाम हो सकता है, उठते हुए बोल रहे हैं वो, ठीक है। Derry, I think you are daft crazy, मेरे ख्याल में तुम मूर्ख हो, पागल हो। Mr Lamb, that's a good excuse, ये अच्छा बहाना है। Derry, what for, किस लिए? You don't talk sense, आप अक्ल की बात नहीं करते हैं। Mr Lamb, good excuse not to come back and you have got a burned up face and that's other people excuse. तो मिस्टर लैम कहते हैं अच्छा बहाना है वापस ना आने के लिए, और तुम्हारा जला हुआ चेहरा है और वे दूसरे लोगों का बहाना है तुम्हारे पास ना आने का। वो यही कह रहे हैं तुम बहाना बना रहे हो यहाँ आने का, अच्छा है मुझे पागल मूर्ख कह दो तो फिर क्यों आए, आओगे तुम लौट के। Derry, you are like the others, you like to say things like that. वो कह रहा है तुम दूसरों की तरह हो, तुम इस तरह की बातें कहना पसंद करते हो, जैसे दूसरे लोग करते हैं ऐसे तुम भी कह रहे हो, तुम भी दूसरों की तरह है। If you don't feel sorry for my face you are frightened of it, and if you are not frightened you think I am ugly as a devil, I am a devil don't you shout. वो चिल्लाता हुआ कहता है अगर आपको मेरे चेहरे के लिए अफसोस नहीं है तो आप इससे डरे हुए हैं, और अगर आप डरे हुए नहीं हैं तो आप सोचते हो कि मैं क्या हूँ, एक डेविल हूँ, एक शैतान हूँ और एक बदसूरत हूँ, मैं शैतान हूँ, क्या नहीं सोचते हो आप ऐसे? जोर से चिल्लाता हुआ बोलता है, शाउट करते हुए उससे। Mr Lamb does not reply, Mr Lamb कोई आंसर नहीं कहते। He has gone to his bees, वो अपनी जो वो हैं बीज हैं उनके पास चले जाते हैं, मधुमक्खियों के पास चले जाते हैं। Derry क्वाइटली, धीरे से, no you don't, I like it here. अपने आप ही कहता है नहीं तुम नहीं, मैं यहाँ, मैं यह यहाँ पसंद करता हूँ, कि मतलब तुम ऐसे नहीं हो, अपने आप से ही कहता है वो। आई, मुझे यहाँ अच्छा लगता है। पॉज, रुकता है। Derry gets up and shout, ऊपर चढ़ता है, उठता है और चिल्लाता है। क्या चिल्लाता है? I am going, मैं जा रहा हूँ, but I will come back, मैं वापस आऊँगा। You see, तुम देखना। You wait, मेरा इंतजार करो। I can run, मैं दौड़ सकता हूँ। I haven't got a tin leg, मेरे पास टिन लेग नहीं है। I will back, मैं वापस आऊँगा। Derry runs off. Silence, the sounds of the garden again. Derry भाग जाता है और शांति छा जाती है, और बगीचे की जो आवाज़ें हैं, जैसे चिड़िया, शुरू में बताया था ना, चिड़ियाओं की आवाज़ें आ रही हैं, पत्तियों की सरसराहट आ रही है, वो फिर से आने लगती है। ये यहाँ पर बच्चों एक एक्ट ख़त्म हो जाता है, ठीक है।
एक एक्ट यहाँ पर आई थिंक यहाँ पर हाँ ख़त्म हो गया। यहाँ अगले शुरू होता है, देखिए अभी एक लाइन रह गई है। Mr Lamb to himself, Mr Lamb अपने आप से कहते हैं, क्या कहते हैं? There my dears that's you seen too. क्या बोलते हैं? अपने आप से बोल रहे हैं, लो मेरे प्यारे ये तुमने देख लिया। अ you know we all know, हाँ तुम जानते हो, हम सब जानते हैं। I will come back, मैं वापस आऊँगा। They never do दो, मैं वापस आऊँगा, वे कभी नहीं आते हैं। मतलब हम सब ने देख लिया, जो लोग ऐसा कहते हैं मैं वापस आऊँगा वो कभी नहीं आते हैं। Though not them, never do come back, the garden noise fade. हालांकि वे नहीं, कभी वापस नहीं आते। वो बजी-, बगीचे का शोर जो है थोड़ा सा कम होने लगता है। ठीक है, अब वो अपने आप से बात कर रहे हैं कि तुम कह रहे हो वापस आऊँगा, बहुत से लोग ऐसे कह के चले जाते हैं, वो वापस नहीं आते हैं। अब यहाँ पर सीन टू आ गया, Derry's हाउस। अब Derry का घर दिखाया जा रहा है, यहाँ पर प्ले चल रहा है ना, मैंने आपको बताया था। Mother, you think I don't know about him, you think I haven't hear things. तो वो कहते हैं तुम क्या सोचते हो मैं उसके बारे में नहीं जानती हूँ, तुम सोचते हो कि मैंने उसकी बातें नहीं सुनी हैं। उनकी बात कर रहे हैं किसकी, Mr Lamb की बात कर रही है माँ। Derry, you shouldn't believe all you hear, आपको वे सब कुछ विश्वास नहीं करना चाहिए जो आप सुनते हो। ये देखिए Mr Lamb की बात बोल रहा है मम्मी से आके, उन्होंने भी समझाया था ना, आप सामने वाला जो आप जिस बात को सुन रहे हो सामने वाला कह रहा है हर सुनी हुई बात पे आपको विश्वास नहीं करना है। मदर क्या कहती हैं, been told warned, we have not lived here there months, but I know what there is to know and you are not to go back there. माँ, माँ उसकी कहती हैं कि बीन टोल्ड, मुझे बताया गया है, और क्या किया गया है, वार्न किया गया है, चेतावनी दी गई है। हम यहाँ तीन महीने नहीं रहे हैं, मतलब हम ज़्यादा देर दिन में यहाँ नहीं हुए हैं, पर मैं जानती हूँ कि, कि मुझे जानना चाहिए और तुम्हें वहाँ वापस नहीं जाने देना चाहिए। मुझे पता है मैं क्या कहना, मैं क्या कह रही हूँ तुमसे, है ना। Derry, what are you afraid of, what do you think, he is an old man with a tin leg and he lives in a huge house without curtains and has a garden, and I want to be there and sit and listen to things, listen and look. अब Derry कहता है आप किस बात से डरती हो, आप क्या सोचती हो, वो क्या है, वो एक बूढ़ा आदमी एक टिन की टांग के साथ और बगैर पर्दे के एक बहुत बड़े घर में रहता है और उसके पास एक गार्डन है, एक बगीचा है, और मैं वहाँ जाना चाहता हूँ और बैठना चाहता हूँ और उसकी बातें सुनना चाहता हूँ, सुनना चाहता हूँ, देखना चाहता हूँ। Mother, listen to what, क्या सुनना चाहते हो? Derry, bees singing, him talking, मधुमक्खियों का गाना, उन उससे बात करना, है ना, उनसे बात करना चाहता हूँ। Mother, and what he got to say to you, और उसको तुमसे क्या कहना है, क्या ऐसी बात है? Things that matter, things nobody else has ever said, things I want to think about. ये बातें जो महत्वपूर्ण हैं, ये बातें जो किसी और ने नहीं की हैं, वो बातें जिनके बारे में मैं सोचना चाहता हूँ। मतलब जैसी बातें Mr Lamb ने मुझसे की थी ऐसी किसी और ने नहीं की, और उन बातों के बारे में मैं सोचना चाहता हूँ। उन्होंने हौसला दिया ना उसको, एनकरेज किया, तो उसको अच्छी लगी उनकी बातें। Mother, then you stay here and do your thinking, you are best off here. फिर तुम यहाँ रहो और सोचने का काम करते रहो, तुम यहाँ सबसे अच्छी तरह हो, यहाँ पे सही है तुम्हारा रहना। माँ उसको गुस्से में बोल के चली जाती है। Derry, I hate it here, मुझे यहाँ रहना बुरा लगता है, घृणा करता हूँ मैं यहाँ रुकने से। You can't help the things you say, I forgive you, it's bound to make you feel bad things and say them, I don't blame you. Mother कहती हैं तुम जो बातें करते हो उनके अलावा तुम्हारे पास कोई चारा नहीं है, मैं तुम्हें माफ़ करती हूँ, इससे तुम ज़रूर बुरी चीज़ें महसूस करोगे और उनको कहोगे, मैं तुम्हें दोष नहीं देती हूँ, है ना। माँ उसको कह रही है कि ठीक है भाई, तुम जो बातें कर रहे हो इसके अलावा तुम्हारे पास कोई और चारा है नहीं, तुम जो मुझे जिस तरीके की बातें बोल रहे हो तो चलो मैं तुम्हें माफ़ कर दिया, कोई बात नहीं, और तुम जिस तरीके की बातें कर रहे हो और जिस तरह की बातें कह रहे हो इसमें कोई तुम्हारा दोष नहीं है, है ना। तुम इतना ज़्यादा तुम लोगों तुमने परेशानी झेली है तो ऐसी बातें तो तुम करोगे ही। Derry, it's got nothing to do with my face and what I look like. अब वो कहता है इसका मेरे चेहरे से कोई लेना देना नहीं है और मैं कैसे नज़र आता हूँ। मतलब माँ तो ये सोच रही है ना कि वो बेचारा ऐसा नज़र आता है इसलिए ऐसी बातें कर रहा है, इसलिए मैं बुरा नहीं मान रही। तो वो कह रहा है इसका मेरे चेहरे से कोई लेना देना नहीं है। I don't care about that and it isn't important. मैं उसकी चिंता नहीं करता और ये महत्वपूर्ण भी नहीं है। I don't care about that and isn't important. It's what I think and feel and what I want to see and find out and hear. And I am going back there only to help him with the crab apples, only to look at things and listen, but I am going. अब वो Derry पूरी बातें बता रहा है, वो कह रहा है कि जो है ये बात महत्वपूर्ण नहीं है कि मैं कैसा दिखता हूँ कि क्या है, मुझे इसकी चिंता भी नहीं है। महत्वपूर्ण है सोचना और महसूस करना और जो मैं देखना चाहता हूँ, पता लगाना चाहता हूँ, सुनना चाहता हूँ, और मैं वहाँ वापस जा रहा हूँ केवल उनकी वो जंगली एप्पल्स जो थे ना, सेब थे, उनकी मदद के लिए, केवल चीज़ों को देखने और सुनना, लेकिन मैं यहाँ पर जा रहा हूँ।
You will stop here. माँ कहती है तुम यहीं रहोगे, कहीं नहीं जाओगे। Derry, oh no, oh no, because if I don't go back there I will never go anywhere in this world again. अब Derry कहता है ओ नहीं नहीं, क्योंकि अगर वापस नहीं जाता हूँ मैं वहाँ पर तो मैं इस दुनिया में फिर कभी कहीं नहीं जा पाऊँगा, मैं कहीं नहीं जाऊँगा, कहीं नहीं जा पाऊँगा अगर मैं नहीं गया तो वहाँ पे। The door slams, Derry runs panting. दरवाज़ा धड़ाम से बंद होता है और Derry दौड़ता हुआ और हाँफता हुआ जो है, and I want, I went, I want to the world, I want it, I want it. The sound of his panting fades. तो दरवाज़ा धड़ाम से बंद हुआ और Derry दौड़ता है हाँफते हुए, और मुझे चाहिए ये संसार, मैं इसे चाहता हूँ, मुझे, मैं इसे चाहता हूँ, हाँफने की आवाज़ और कम हो जाती है, यानी वो दौड़ता हुआ वहाँ से चला जाता है। अब आता है सीन थर्ड। अब देखिए कहाँ पर है Mr Lamb's गार्डन। वो कहाँ पर पहुँच गए अब? Mr Lamb के गार्डन में पहुँच गए। Garden sounds the noise of branches shifting, apples tumbling down, the branch shifting again. तो बगीचे में आवाज़ आ रही है, एक टहनी के हिलने की आवाज़ आई, सेब नीचे गिरते हुए, और टहनी की फिर हिलते हुए आवाज़ आई। ठीक है। Mr Lamb steady, that's got it, that's it, more apples fall. Mr Lamb थोड़े स्थिर हुए, ये हुई ना बात, टूट गया, ये हुई ना बात, दैट्स इट, दैट्स इट, और फिर सेब गिर जाते हैं, more apples fall. And again, और फिर दैट्स इट एंड, और फिर से एकदम से फिर यही बात, a crack, a crash, the ladder falls back, Mr Lamb with it, a thump, the branch swishes back, cracks, then silence. Derry opens the garden gate, still panting. एक आवाज़ आती है कैसी, क्रैक की, जैसे चरचराहट की, और फिर जो है ज़ोर से धड़ाम से गिरने की। अब सीढ़ी जो है गिर जाती है, लैडर फॉल बैक गिर जाती है। Mr Lamb भी साथ में एकदम धमाका होता है, वो भी गिर जाते हैं। टहनी की जो सरसराहट से वापस सीधी हो जाती है, झुकी हुई थी ना, वो फिर से ऊँची हो जाती है, और एक चरचराहट, एक शांति। अब Derry बगीचे के दरवाज़ा खोलता है और एकदम हाँफते हुए अंदर आता है। Derry, you see, you see, I came back. Derry कहता है देखो देखो, मैं, आप देखो मैं वापस आ गया। You said I wouldn't and they said, but I came back, I want, I wanted. He stop dead silent. मैं वापस आ गया, आपने कहा कि मैं नहीं आऊँगा और उन्होंने भी कहा, लेकिन मैं वापस आ गया, मैं चाहता था। वो बिल्कुल चुप हो जाता है और शांति हो जाती है एकदम वहाँ पर। वो कहते कहते रुक गया। Mr Lamb, mister you have, Mr Lamb आप, He runs through the grass, stops, kneels. वो घास पर दौड़ता है, रुकता है और झुकता है एकदम। Mr Lamb, it's all right, you fell, I am here. Mr Lamb, it's all right. वो कहता है सब ठीक है, आप गिर गए, मैं यहाँ हूँ। मिस्टर लैम, सब ठीक है। शांति। Mr Lamb, it's all right. Silence हो जाती है, बिल्कुल शांति हो जाती है। I came back, Lamby Lamb, I did come back. Derry begins to weep. मैं वापस आ गया, लैम्बी लैम्ब, लंगड़े लैम्ब, मैं वापस आ गया, मैं आया और मैं आ गया। Derry जो है रोने लगता है और यहाँ पर ये कहानी एंड हो जाती है। अब आपको लगा होगा बच्चे इस कहानी का एंड तो बड़ा ही दुखद हुआ, मिस्टर लैम्ब की मृत्यु हो जाती है, बट यहाँ पे जो राइटर है ना वो आपको क्या बताना चाह रही हैं, वो ये बताना चाह रही हैं कि जो फिज़िकली चैलेंज लोग होते हैं ना उनको एक्सेप्ट करना चाहिए, सोसाइटी के द्वारा ही नहीं, उनको खुद में भी अपनी जो कमियाँ हैं उनको एक्सेप्ट करना चाहिए और उनके साथ ही जीवन में आगे बढ़ना चाहिए। ऐसा नहीं कि अगर उनके अंदर कोई अ, कमी आ गई है उनके शरीर में, वो चाहे लंगड़े हो गए हैं या उनका हाथ टूट गया है या कोई भी फिजिकल चैलेंज आ गया है, तो ऐसा नहीं कि उससे हार मान के बैठ जाएं। क्या करें, वो आगे बढ़ें अपनी उस कमी के साथ, वो भी वो कर सकते हैं जो एक आम इंसान कर सकता है। तो यही जज्बा मिस्टर लैम्ब ने Derry के अंदर जगा दिया और वो फिर से संसार में आ गया और सारे काम करने लगा। तो ये थी ये स्टोरी। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी और ये स्टोरी आपको अच्छे से समझ में आ गई है, ये चैप्टर समझ में आ गया है तो मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके और ऐसे ही मैं आपकी मदद कर सकूं। अगर आपको कोई और हेल्प चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। Thank you for watching.